बारिश के बाद ये जो तराई इलाकों से जो पानी आता है वो सीधे gandak Barrage में प्रवेश करता है। दोस्तों सबसे बड़ा सवाल है कि हर साल नेपाल की पानी से बिहार क्यों डूबता है और इसके लिए आखिरकार कौन जिम्मेवार है। हमारे पीछे आप जिस नदी को देख रहे हैं इसी नदी से बिहार में बाढ़ से हाहाकार मचता है। जी हाँ, ये Triveni Nadi है जो तराई इलाकों में नेपाल की जब भारी बारिश होती है वहाँ से पानी होकर यहाँ से गुजरता है। सामने आप देख सकते हैं gandak Barrage है और उस पार नेपाल है और अभी हम हिंदुस्तान में यानी कि बिहार में खड़े हैं। देखा जाए तो बिहार में हर साल बाढ़ आता है लेकिन इन सारी चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया जाता है। यही वो Triveni Nadi है जो पूरे उत्तर बिहार में बाढ़ से हर साल हाहाकार मचाती है और खासकर देखा जाए तो कोसी बराज और valmikinagar barrage है जहां के पानी से हर साल बिहार डूबता है। ऐसे में इस वक्त हम Triveni Nadi के पास में खड़े हैं। सामने आप देख सकते हैं ये पूरा पहाड़ी इलाका है जो नेपाल में भारी बारिश होती है यहीं से वो पानी है जो gandak Barrage में जाता है और जब पानी का लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है तो पानी को छोड़ा जाता है। पानी को छोड़ा जाता है उसके बाद बिहार के तमाम जो नदियां हैं यानी कि गोपालगंज, चंपारण, बहुत सारे जगहों पर इस गंडक नदी का जो पानी है वो प्रवेश करता है और जिसके बाद बाढ़ आता है। ऐसे में अभी अगर देखा जाए तो पिछले कई दिनों से लगातार बिहार में भी बारिश हो रही है, नेपाल में भी बारिश हो रहा है। ऐसे में आप देख सकते हैं कि Triveni Nadi का जो जल स्तर है वो लगातार बढ़ते जा रहा है, यानी कि पानी इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि बहाव आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा तेज़ है, यानी कि काफ़ी रफ्तार में ये जो पानी है gandak Barrage की तरफ प्रवेश कर रही है और खासकर बिहार में इसी नदी से जो है ज़्यादातर बाढ़ आता है और बाढ़ से लाखों जो जिंदगी है वो प्रभावित होता है। लेकिन कहीं ना कहीं बाढ़ आता है लेकिन इस पर किसी भी नेता, मंत्री, सरकार का ध्यान नहीं जाता है, क्योंकि इससे सबसे ज़्यादा जो परेशानी है वो आम लोगों को होता है। क्योंकि नेता मंत्री तो भैया बड़े बड़े शहरों में रहते हैं और बड़े बड़े महल में रहते हैं, बड़े बड़े गाड़ी में रहते हैं, ऐसे में परेशानी तो उनको होता नहीं है, इसीलिए इन सारी चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया जाता है। देखा जाए तो नेपाल में काफ़ी ज़्यादा पानी है, चीन में भी बहुत ज़्यादा पानी है, बहुत सारे देशों में बहुत ज़्यादा पानी है, लेकिन वहाँ पर जो पानी होता है उस पानी को अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि पानी से बिजली जनरेट किया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो पानी से बहुत सारे जो जगह है जहाँ पर पानी की समस्या है वहाँ पर पानी को भेज दिया जाता है। अब समझिए कि नेपाल में इतना ज़्यादा बारिश होता है, इतना ज़्यादा बारिश होता है, बारिश के बाद ये जो तराई इलाकों से जो पानी आता है वो सीधे gandak Barrage में प्रवेश करता है और वहाँ से तमाम जो फाटक है जब लेवल ऊपर होता है तो पानी को छोड़ दिया जाता है। अब समझिए कि बिहार में और पूरे भारत में बहुत सारे ऐसे जगह है जहाँ पर पानी की समस्या बहुत ज़्यादा है, यानी कि पानी की भारी संकट है, भारी किल्लत है।
अगर उन सभी जगहों पर नहर के द्वारा, तालाब के द्वारा पानी को चीरकर भेज दिया जाता तो शायद बिहार में बाढ़ की जो समस्या है वो ख़त्म हो सकता है। लेकिन यहाँ पर तो इन सारी समझ समस्याओं पर ध्यान ही नहीं दिया जाता है। समझिए कि बाढ़ एक ऐसा आपदा हो गया है जो हर साल आएगा और हर साल गरीब लोगों को इसका सामना करना है, इससे निपटना है। यानी कि आप देख सकते हैं कि अभी जो पानी है कितना ज़्यादा रफ्तार में यहाँ से जा रही है। शायद आप तस्वीरों को देखकर ही समझ गए होंगे कि कितना ज़्यादा ये भयानक नज़ारा है और इससे कहीं ना कहीं परेशानी बहुत सारे लोगों को होती है। यहाँ पर बहुत सारे लोग भी घूमने के लिए आए हैं, उन लोगों से भी हम बात करने का प्रयास करेंगे। चाचा, कहाँ के आप रहने वाले हैं?
घरौली का ग्राम ना इंडिया का हाँ।
आ, इंडिया के कि नेपाल के? इंडिया के हैं। आपकी तरफ बाढ़ आता है क्या?
बहुत काफ़ी आता है हाँ।
बहुत आता है। तो आपको लगता है कि हर साल मतलब बाढ़ आता है आप लोग तरफ में?
हर एक साल आता है बाढ़।
क्यों आता है? आप लोग जानने के प्रयास किए क्यों बाढ़ आता है?
बाढ़ आता है नदी पहाड़ी नदी है पहाड़ी नदी से आते हैं।
यही नदी है ना जिससे बाढ़ आता है?
हाँ हाँ यही नदी है त्रिवेणी वाला।
अच्छा अच्छा, तो कितना परेशानी होता है बाढ़ के समय?
बहुत परेशानी होता है बहुत फ़सल भी हमारा
नेता मंत्री लोग पूछने उछने आते हैं आप लोग के पास?
नहीं कहीं कहीं नहीं आता है कोई नहीं आता है।
कभी नहीं आते हैं। अच्छा चाची, बाढ़ उड़ आता है आप लोग की तरफ में?
हाँ हमारा गाँव तो बड़ी बाढ़ आता है।
अच्छा, कोई नेताजी लोग पूछने के लिए आते हैं?
अहा।
कोई नहीं आता है।
नहीं।
अब समझिए कि हर साल बिहार में बाढ़ आता है और समझिए कि बाढ़ से लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी भी होता है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि बाढ़ से शायद जो लोग गांव में रहते हैं, घर पे रहते हैं, यानी कि गरीब होते हैं, उन्हीं लोगों को पता चलता है कि बाढ़ कैसा आपदा है। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ा सवाल है कि हर साल नेपाल की पानी से बिहार क्यों डूबता है और इसके लिए आखिरकार कौन जिम्मेवार है। जिस प्रकार से दो नहरें को बनाया गया जो भारत में जाता है और जो दो नहरें हैं वो नेपाल में जाता है और गंडक नदी सीधे जो है वो बिहार में प्रवेश करती है। अगर इन सारी पानी को अच्छे जगहों पर इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि अगर पानी से बिजली क्रिएट किया जाए, बिहार में बिजली का भी भारी संकट है, ऐसे में पानी का अगर अच्छे तरीके से यूज किया जाए, बहुत सारे ऐसे भी जगह हैं जहां पानी की भारी किल्लत है, उन सभी जगहों पर अगर पानी को पहुंचाया जाए तो शायद बिहार में बाढ़ की जो समस्या है वो ख़त्म हो सकता है। फिलहाल आप लोग इस वीडियो को देखकर क्या कुछ सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। आप हमारे साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।